हेलो फ्रेंड आज हम बनाएंगे फ्रूट कस्टर तो फ्रूट कस्टर बनाने के लिए बहुत ही सिंपल सा रेसिपी लेकर आई हूं मैं आप लोग इसा शेयर कर रही हूं तो आप लोग बिना इसकिप के एंड तक जरूर देखना तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं इसको हम चलाते रहेंगे ताकि पैन से ना चिपके और एक उवालाने का वेट करेंगे और यहां पर तब तक हम हमारा कस्टर पाउडर को मिक्स कर लेंगे तो यहां पर मैंने दो चमज कस्टर पाउडर लिया है और उसको ठंडे दूद में मिक्स करूंगी आप चाहे तो य कर देंगे हमारा कस्टड जो मने बैटर बनाया था और बस चलाते रहना है क्योंकि बिल्कुल कस्टड एट करने के बाद बिल्कुल हमारा यह जो दूदे बिल्कुल थिक सा हो जाएगा तो यहां पर फ्रेंस उसी कटली मैंने आदा चमज और कस्टड पाउडर का बेटर बना के मैंने एट कर दया आप यहां पर आपको कम ज्यादा लगे तो आप इसमें दुबारा एट कर सकते हो उसी के साथ में तो यहां देखिए हमारा बिल्कुल थिक सा हो गया है क्योंकि यह तो यहां पर में इसी के साथ जो बैनिला एसेंस होता है वह मैट कर लिए आप यहां पी लाइची पाउडर भी एट कर सकते हो अगर यह ना हो दोनों तो कोई बात में आप स्किप कर सकते तो बस जब तक हमारा कस्टड थंडा हो रहा है तो हम यहां पर फ्रूट कर लेंगे पहले से अगर आप यह बनाना अगरा कट करोगे तो ब्लैक हो जाएंगे तो हम कट करके इसको फ्रीज में रख देंगे और यहां पर मैंने तो ड्राइप रूट कट कर लिए है सारे और यह देखिए हमारा बेटर जो है बिल्कु ठंडा हो गया है अब मैं इसको एक बाउल अब बनाना अब दो तरह के ग्रैप और इसमें ड्राइप फ्रूट तो बस बनाना और अनार तो जरूर एड कीजिए क्यों फ्रूट कस्टर में बनाना जब अब अब एड़ नहीं करोगे तो खाने का मजा ही निया आएगा तो बस अब हम इसको मिक्स कर देंगे और उपर स निदो से रोछा तो धीके संद अला तो ए webcomb कृश्टर ऊजलुंक फिल्कुल अपार को थंडा वाला केस्टर्ड वाला ना अजय को पसंद आए तो प्लीज चैनल उसी लिए goodbye झाल झाल